हलो गैज मैं खुशी रूप का स्वागत करते हैं अब अब या भी हमारे सामने एक मामला आया है जाहो जो की दिशा पताने को लेकि है क्योंकि दिशा पताने ने अपने बेड्रूम का एक सीक्रेट ओपन किया है तो चैके ये जानती है उनके बेड्रूम के अंदर ऐसा क्या ह जो कि आपको भी जानना काफी जादा मज़ेदार रहेगा मेरे साथ बने लिए पर उसे पहले अगर आप ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लेचे बला आइकन को दबाते चीचान करेचे लगी तो कमेंट बाक्स में कमेंट करते हैं जरूर जाएए और साथ के साथ एक लाइक ठोकते हैं जरूर जाएए तो शुरू करते हैं आज की नीउस पॉटिको न्यूयोक इविंट में पहुची है दिशा पठानी और वहाँ पर जाके जस्ट एस के उन्होंने काफी सारी बाते की मतलब की वो जस्ट एस की वो ब्रैंड अमबसेडर बन चुकी है वो एक फेस बन चुकी है और आप लोग को पता है कि अभी अभी राधे मूवी आरे है तो उसकी सूटिंग में भी वो काफी स्था घुची वह क्या है और ऋसके साथ ऑनकी हाइट और उनकी स्माइल जब उनसे बात की गई थे अब उन्हों ने यह बता उस वाय जै क्टीश सरा जा तरी थी मेरे शिए अवी वारा प्रहूंू सरा हैего करने मोजेक्टिक रहे खाया है इसलिए मुझे लोग भी पसंद कर रहे हैं और उसी के साथ उन्होंने यह बताई कि जस्टर्स का फेस बनने के लिए मुझे बहुत ही ज्यादा खुशी है I feel like कि मैं मेरा बैडरूम में मैं फर्स नाइट बिता रही हूं यानि कि वो जस्टर्स का जो ब्रैंड अम्बैसीडर बन चुकी है वो फील कर रही है कि शायद उनका बॉइफरेंड है शायद उनका पती है तो इसलिए उन्होंने एक ऐसे अंदाज में उन्होंने तूर मड़ोर की ये बात बोली है कि मैं फर्स नाइट ऐसे चशन का मना रही हूं अगर ये खबर आपको पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक करें चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्स वर वाचिंग एचजे नियूज